हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा, किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को हिट करना। अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो यहाँ पे कर सकते हो। इस चैनल का भी लिंक ऊपर आई बटन पे या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड इस वीडियो में बात होने वाली केवल एक ही ग्रुप के शेयर्स के बारे में एंड वो है adani. ये दोस्तों, आप सभी लोगों को यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा, आज का दिन आप लोगों ने देखा ही होगा, इतना हाई वोल्टेज Drama हम लोग को बाजार में देखने को मिला है। अगर आपको लगता है कि मैं वही चीज़ें बताऊंगा कि adani के शेयर्स यहाँ पे क्यों गिरे, तो दोस्तों ऐसा नहीं है। अगर आप मार्केट को पूरा साढ़े तीन बजे तक अगर आपने देखा होगा तो आखिरी आधे घंटे में भी यस adani की ओर से, adani group के ओर से भी एक न्यूज़ यहाँ पे सामने आ गई एंड उसके बाद तो हम लोग को और भी ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे कन्फ्यूजन की और यहाँ पे देखने को मिली। तो हम लोग एग्जैक्टली क्या हुआ वही तो देखना है, आखिरी के आधा घंटा बीस मिनट में ऐसी क्या चीज़ें हुई है, क्योंकि अगर आप लोग देखोगे सारी चीज़ों को कवर करेंगे, कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं। adani एंटरप्राइजेस आज आप लोग देख सकते हो बहुत बड़ी गिरावट थी, बट ओवरऑल जो बाद में अगर आप देखोगे तो अच्छी खासी रिकवरी के साथ ही स्टॉक बंद हुआ, आप देख सकते हो। एंड आखिरी का जो आधा घंटा है आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, तीन बजे के करीब एक अच्छी खासी जंप आपको नज़र यहाँ पे आ रही है, राइट। उसी के ऊपर भी हम लोग ज़रूर यहाँ पे बात करेंगे। देन adani ग्रीन अगर आप देखोगे जो लोअर सर्किट में था वो तो सीधा आखिरी के आधे घंटे में आप लोगों ने देखने को मिलेगा, यहाँ पे सीधा जंप ही कर लिया, राइट। तो एग्जैक्टली हुआ क्या है तो वो उसके ऊपर ही आएंगे हम लोग, वही मज़ेदार बात है। देन अगर हम लोग बात करें adani पोर्ट की भी, adani पोर्ट भी नॉर्मल चल रहा था, देन रिकवरी के साथ हम लोग को थोड़ा बहुत देखने को मिला, राइट। एंड बाकी के जो स्टॉक्स थे वो शुरुआत से लेके अंत तक लोअर सर्किट में रहे, चाहे वो adani पावर हो, देन गैस हो या फिर ट्रांसमिशन हो, राइट। तो आराम से कोई जल्दबाजी हम लोग नहीं करेंगे, एक एक चीज़ को समझेंगे। पहले तो नॉर्मल बेसिक रीज़न, देन उसी के साथ साथ adani को कितना लॉस हुआ एंड आखिरी आधे घंटे में क्या ज़बरदस्त यहाँ पे चीज़ एग्जैक्टली हुई है। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं आर्टिकल के ऊपर। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है जो भी चीज़ें हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिली, आप लोगों ने सुना भी होगा फॉरेन इन्वेस्टर एफपीएस का जो अकाउंट फ्रोज हुआ है, राइट। ये सारी चीज़ें हम लोग को इकोनॉमिक टाइम्स के ओर से यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिली है। सो चलिए एग्जैक्टली देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो एनएसडीएल, सीडीएसएल आप लोगों ने सुना होगा, डिपॉजिटरीज है। सो NSDL has frozen the accounts of three FPS, या फिर आप कह सकते हैं फॉरेन फंड्स जो थे जिनके नाम आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, तीन फॉरेन फंड्स है जो कि अगर हम लोग टुगेदर इन तीनों के अगर हम लोग इन्वेस्टमेंट की बात करें adani group में इन तीनों की, तो कितनी है, तीनों की जोड़कर मैं बात कर रहा हूँ लगभग 44,000 करोड़, लगभग राउंडेड फिगर बोल रहा हूँ, अच्छा लगेगा सुनने के लिए। 43 से 44,000 करोड़ इतनी वर्थ है। किसमें? adani group के 4 शेयर्स में वो यहाँ पे अपनी होल्डिंग रखते हैं। adani group के पता है आप लोगों को 6 शेयर्स लिस्टेड है, उसमें से 4 में इन लोगों की यहाँ पे होल्डिंग है एंड इन्हीं के अकाउंट यहाँ पे एनएसडीएल ने फ्रोज किए हैं। ये रिपोर्ट्स के द्वारा फिलहाल तो हम लोगों को ये सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो रीज़न क्या है, ऑब्वियसली फ्रोज किया है, कुछ यहाँ पे गलती है, क्या एग्जैक्टली चल क्या रहा है, कोई फ्रॉड है, तो आप लोग देख सकते हैं the freeze on the 3 accounts could be, could be मतलब पॉसिबिलिटीज़ की बात कर रहे हैं हम लोग, ऐसा भी यहाँ पे कह सकते हैं could be because of insufficient disclosure of information regarding beneficial ownership as per the POMLA. POMLA मतलब prevention of money laundering act, said the top official at custodian banks and the law firms handling the foreign investors. So उनसे ये चीज़ें यहाँ पे मिली है। मतलब मोटा-मोटी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे डिस्क्लोजर से रिलेटेड कुछ बातें, मतलब अगर आपको मैं बताना चाहूँगा, अगर आप फॉरेन से जो भी आप लोगों का नाता रहता है, चाहे आप लोग विदेश में पैसा भेजते होंगे या फिर विदेश का पैसा आता रहेगा, तो आप लोग पोमला के अंदर आ जाते हो एंड उसके कुछ इस कानून के कुछ इस एक्ट के कुछ यहाँ पे नियम बने हैं एंड यहीं पे जो नियम है डिस्क्लोजर से रिलेटेड कुछ चीज़ें मांगी होगी कि ये चीज़ें हमें चाहिए, तो इनसफिशिएंट डिस्क्लोजर अगर पूरा ही नहीं किया होगा, ऐसी बात नहीं उन्होंने किया है बट इनसफिशिएंट है, आधी अधूरी बातें यहाँ पे उन्होंने डिस्क्लोज की है, इन्फॉर्मेशन यहाँ पे बताई है, ये चीज़ें यहाँ पे प्राइमरीली फिलहाल तो यहाँ पे रिपोर्ट्स के जरिए भी सामने आ रही है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें जो सीनियर ऑफिशियल्स है, जो कस्टोडियन की अगर हम लोग बात करें तो उनके भी कुछ बातें यहाँ पे सामने रखी, जैसे कि आप देख सकते हो the freeze could be because of inadequate beneficial ownership documentation, right, ये भी पार्ट उन्होंने यहाँ पे बताया है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, जब इस चीज़ का अंदाज़ा यहाँ पे थोड़ा बहुत आ गया तो यहाँ पे डेफिनेटली उन्होंने जो उनके क्लाइंट्स थे, राइट, उनको यहाँ पे वार्न भी किया था एंड उनको बताया भी था कि अगर आप लोग प्रॉपरली यहाँ पे रिस्पॉन्ड नहीं दोगे या फिर जो भी रिक्वायरमेंट रहती है वो अगर आप कंप्लाई करने में फेल हो जाते हो तो इसका रिजल्ट आपके अकाउंट्स फ्रोज होंगे। ये ऑलरेडी क्लाइंट्स को यहाँ पे बताया जा चुका था, इसकी वार्निंग भी ऑलरेडी यहाँ पे दी जा चुकी थी, बट उसके बावजूद भी कोई सामने से रिस्पांस नहीं आया, इसीलिए ये स्टेप यहाँ पे लिया जा चुका है। ये भी न्यूज़ हम लोग को फिलहाल देखने को मिल रही है। सो ये जो अकाउंट फ्रीज हम लोग को देखने को मिल रहा है, इसका अर्थ क्या है, तो आप देख सकते हैं funds could not be able to sell any of the existing security nor buy any new security. आप कुछ भी इसमें ट्रांजैक्शन कर ही नहीं सकते, एक मामूली सा हम कह सकते हैं, एक कॉमन सेंस वाली बात है जो कि हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो दोस्तों जैसे ही इस इंफॉर्मेशन का अंदाज़ा यहाँ पे आ गया, जैसे मैंने कहा कि रिपोर्ट्स के जरिए, तो ऑब्वियसली जिन जिन लोगों का इसमें नाम इन्वॉल्व है, लोगों का मतलब पार्टीज का नाम इन्वॉल्व है, तो उनसे कंफर्मेशन के लिए ऑब्वियसली कम्युनिकेट किया गया, जैसे कि ईमेल्स भेजे गए एनएसडीएल को जो डिपॉजिटरी है, सेबी को एंड adani group को भी, बट किसी ने भी इससे रिलेटेड यहाँ पे आंसर नहीं दिया। आप देख सकते हैं रिमेन अनआंसर्ड, इसीलिए यहाँ पे बोला जा रहा है कि रिपोर्ट्स के जरिए ये सारा फिलहाल खेल हम लोग को देखने को मिल रहा है। उसी के साथ साथ ये तीन इन्वेस्टर्स भी इन्वॉल्व थे, राइट, उन्हीं का तो अकाउंट फ्रोज किया, तो उनसे ही कम्युनिकेट करने की कोशिश की, बट आप देख सकते हैं किसी ने भी कमेंट का रिप्लाई यहाँ पे नहीं दिया है, राइट। अगर हम लोग बात करें ये जो तीन फंड्स थे, राइट, वो तीनों के तीनों फंड्स कैसे थे आप देख सकते हैं, registered with the SEBI as a F P S and are based out of Mauritius. तो ये भी चीज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अभी हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि यहाँ पे जो ये इन्वेस्टर हम लोगों को देखने को मिले हैं उनसे रिलेटेड भी बहुत सारे सस्पिशियस रिपोर्ट्स फिलहाल देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि आप देख सकते हो जो रजिस्टर्ड है उनका जो एड्रेस है बिल्कुल सेम एड्रेस है, पोर्ट लुइस करके है, एंड इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट करने वाले लोग हैं, बट वहाँ पे कोई उनकी वेबसाइट भी नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क फिलहाल यहाँ पे सामने आ रहा है। ऐसे बहुत सारे रिपोर्ट्स के जरिए सारी चीज़ें सामने आ रही है, इसलिए सेबी भी इसमें बहुत डीप इन्वेस्टिगेशन करना चाह रहा है, राइट। इतना बड़ा इन्वेस्टर है, इतने सारी चीज़ें एंड वेबसाइट ही नहीं है, मतलब आप अंदाज़ा लगा सकते हो। एंड इन्हीं का इन्वेस्टमेंट की अगर हम लोग बात करें दोनों की अगर जोड़कर, तो adani एंटरप्राइजेस में लगभग 6.82% की इन्वेस्टमेंट है, ट्रांसमिशन में 8%, गैस में 5.92% एंड ग्रीन में 3.58%, राइट। तो ये एक चीज़ हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है कि उनकी वेबसाइट ही फिलहाल नहीं है एंड एड्रेस भी बिल्कुल सेम है। तो ये भी एक पॉइंट ज़रूर रहेगा, यहाँ पे भी डीप इन्वेस्टिगेशन हो सकती है। सो दोस्तों बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे कि क्या ये जो चीज़ है अभी इन्वेस्टमेंट इसके पहले भी बहुत पुराने टाइम से भी रहे होंगे, तो क्या ये अभी अभी है? तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा ये जो चीज़ है आप लोगों को पता है, ये जो लॉ रहते कानून रहते ये अमेंड होते रहते एंड इसमें भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड कुछ स्ट्रिक्ट यहाँ पे कानून बनाए जा चुके थे, डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड, केवाईसी से रिलेटेड भी बहुत ही स्ट्रिक्ट रूल्स यहाँ पे बनाए जा चुके थे। एंड उसी के तहत आप लोग यहाँ पे देख सकते हो the funds were giving the time till 2020 to comply with the new norms. देख रहे हो न्यू नॉर्म्स मतलब नई चीज़ों को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था कि अगर आप फॉरेन से रिलेटेड कोई भी आप इन्वेस्ट करते हो या फिर वहाँ से पैसा यहाँ पे आता है तो कुछ चीज़ें आपको डिस्क्लोज करनी पड़ेगी नए रूल्स के हिसाब से। एंड अगर फेल हो गए इसमें तो आपका डीमैट अकाउंट यहाँ पे फ्रीज किया जाएगा। एंड उसी के तहत ये न्यू रूल्स के तहत ही ये एक्शन फिलहाल यहाँ पे लिया जा चुका है। ये रिपोर्ट्स के जरिए न्यूज़ यहाँ पे सामने आ रही है। सो, यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो ये चीज़ देखने को मिल रही है, prevention of money laundering act and all that, NSDL सब ठीक है। बट अभी जैसे ही अगर आप लोग देखोगे adani group, आप सभी लोगों को पता है इनके जो शेयर्स है आप लोगों को पता है 200%, 1000% तक पिछले ईयर से हम लोग को देखने को मिले, भागते हुए देखने को मिले। तो separately SEBI also want to investigation यहाँ पे कंडक्ट करना चाहते हैं कि क्या यहाँ पे कोई प्राइस मैनिपुलेशन की चीज़ है भी या नहीं। तो ये भी एक चीज़ यहाँ पे स्टार्ट हो सकती है। आपको पता है ऐसी जब चीज़ें आ जाती है तो अनसर्टेनिटी बहुत बढ़ जाती है, राइट, क्योंकि इसका आउटकम आप लोग जज नहीं कर सकते।
तो यहाँ पे सबसे बड़ी दिक्कतें हम लोग को यहाँ पे देखने को मिली है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो ऑलरेडी यहाँ पे कुछ इन्वेस्टिगेशन हम लोग को चलते हुए भी देखने को मिल रहे हैं एंड वो ऑन गोइंग भी हम लोग को यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रही है। जो इस मैटर से डील कर रहे हैं उन्होंने ये फिलहाल चीज़ें बोली है। अगर आप लोग सेबी को ये चीज़ पूछोगे तो सेबी ने खुद कोई भी इस क्वेरी से रिलेटेड अभी तक रिस्पॉन्स नहीं दिया है। तो ये सारी चीज़ें रिपोर्ट्स के जरिए सामने आ रही है, ये भी आपको पता होना चाहिए। Then दोस्तों बात करें तो पिछले एक साल की तो adani ट्रांसमिशन के रिटर्न्स आप लोग देख सकते हैं लगभग 700%, गैस की बात करें तो 350%, एंटरप्राइज की बात करें लगभग 950 से 1000%, adani ग्रीन की बात करें तो लगभग 250%, राइट। मतलब जितने भी शेयर्स अगर आप देखोगे, पोर्ट्स की बात करें एंड पावर की बात करें तो वो भी आप देख सकते हैं 147, लगभग 300%, कुछ ज़्यादा ही तेज़ होते हुए देखने को मिले। And total market cap Adani group का लगभग 10 लाख करोड़ के आसपास पहुंच गया है। एंड इसका जो सबसे ज़्यादा फायदा हम लोग कह सकते हैं उन्हीं के जो चेयरमैन है गौतम adani को हुआ है, क्योंकि वो इंडिया के नहीं एशिया के सेकंड रिचेस्ट पर्सन यहाँ पे बन चुके हैं। सो, ये बहुत ही मतलब हम लोग कह सकते हैं बहुत ही बड़ा हम लोगों को यहाँ पे ये जो केस है मैटर है फिलहाल चलते हुए देखने को मिल रहा है। एंड इसमें भी अगर आप लोग मैक्सिमम शेयर होल्डिंग देखोगे प्रमोटर की है 75% ट्रांसमिशन हो या फिर एंटरप्राइज में भी 75% अप्रोक्सीमेटली बात करो, यहाँ पे भी 75, गैस की बात करें, ग्रीन की बात करें तो 56 है, राइट। तो फ्री फ्लोट बहुत ही कम है, ये भी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों ये तो हो गई एक बेसिक इन्फॉर्मेशन। मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों को कोई ऐसा नया इन्फॉर्मेशन पता नहीं चला है, ये सारी चीज़ें ऑलरेडी बहुत अच्छी तरीके से अवेलेबल है। अभी आ जाते हैं उस मेन ड्रामा के ऊपर। यस दोस्तों, एग्जैक्टली ड्रामा क्या हुआ है दोस्तों, आखिर के आधे घंटे में या फिर आप बोल सकते हैं 20 मिनट जब बाकी थे तो adani group यहाँ पे उन्होंने खुद, यस दोस्तों आप देख सकते हैं, the shares of Adani group companies rebound from their respective intraday lows on Monday after the company, मतलब खुद adani group के जो कंपनीज है उन्होंने यहाँ पे अपनी तरफ से क्लैरिफिकेशन दे दिया है कि जो ये न्यूज़ यहाँ पे चल रही है कि demat account of 3 foreign funds जो नाम यहाँ पे लिए गए, आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे जो फ्रोज हो चुके हैं उनके, तो ये फेक न्यूज़ है, ये बेबुनियाद न्यूज़ है एंड कोई भी यहाँ पे अकाउंट फ्रोज नहीं हुआ है। ये adani group से आया हुआ ऑफिशियल स्टेटमेंट है एंड इसी के चलते आप लोगों ने देखा है कि कैसे स्टॉक्स में हम लोग को, कुछ स्टॉक्स में हम लोग को कमबैक देखने को मिला आखिरी आधे घंटे में भी, एंड खास करके adani ग्रीन में। तो ये चीज़ अगर आप लोग देखोगे तो ये adani group ने खुद यहाँ पे बोला है, उन्होंने और भी कुछ चीज़ें बोली है, जैसे कि यहाँ पे बताया उन्होंने रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफ़र एजेंट से उनको जानकारी मिली है उनके हिसाब से, किससे, रजिस्ट्रार एंड ट्रांसफ़र एजेंट को पूछा गया कि क्या अकाउंट्स यहाँ पे फ्रीज हुए, तो उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई भी चीज़ यहाँ पे नहीं हुई है। एंड adani group के हिसाब से उन्होंने कहा है कि ये जो फ्रीज होने वाली जो खबर है वो बेबुनियाद है, राइट। ये उनके तरफ से क्लैरिफिकेशन है, हम लोग ऐसा कह सकते हैं। उसी का साफ-साफ रिएक्शन देखने को मिल रहा है। कुछ स्टॉक्स तो लोअर सर्किट में थे, वो सीधा भागना शुरू हो गए। सो ये आखिरी के आखिरी के 20 मिनट में हुई हुई चीज़ है जो कि हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज Drama जैसे मैंने आप लोगों को कहा था वो हम लोगों को देखने को मिल रहा है। एंड ये जो चीज़ चल रही है बाजार में, राइट, ये लगता है ये बहुत लंबी देर तक ये चल सकती है, क्योंकि जो पार्टीज इन्वॉल्व है कोई छोटे-मोटे पार्टीज इन्वॉल्व नहीं, ये भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें इसमें से सबसे ज़्यादा नुकसान किसी का हुआ है तो ऑब्वियसली गौतम अदानी का ही हुआ है। उनका लगभग सेवन बिलियन डॉलर इतना नेटवर्थ साफ हो चुका है इसी आज के एक दिन में। सो सबसे ज़्यादा नुकसान उन्हीं का यहाँ पे हो चुका है। सो दोस्तों जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने यहाँ पे कवर कर ली है। अगेन कहना चाहूँगा ये सारी चीज़ें ऑब्वियसली इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल है, वही चीज़ मैंने आप लोगों को प्रॉपरली प्रेजेंटेशन के साथ यहाँ पे बता दी है, राइट। सो I hope, आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, कुछ चीज़ें सीखने को मिली होगी, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।